अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, welcome है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में जेके STUDY HUB। तो आज हम बात करने जा रहे हैं J&K के लिए कुछ नई पोस्ट्स आई है टेंथ ट्वेल्थ कैंडिडेट्स के लिए। तो आज हम इसी के रिगार्डिंग बात करेंगे, इसमें कितनी पोस्ट है, एलिजिबिलिटी क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है। तो वीडियो में हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की डेली जॉब्स अपडेट आप तक पहुँच सके। हमारे इस चैनल पर रोज़ जॉब्स अपडेट आती रहती है, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और जिसने भी अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो रिक्वायरमेंट आई है सो साउथर्न रेलवे की तरफ से ये रिक्वायरमेंट आई है। तो अब अगर हम इसमें बात करें एप्लीकेशन फॉर्म्स की, तो इसमें जो है एप्लीकेशन फॉर्म्स वो स्टार्ट हो चुके हैं 29 से, और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी 28 से, 28 को जो है इसकी लास्ट डेट रहेगी फेब 28 फेब को। तो इसके साथ साथ अगर हम बात करें वैकेंसीज़ की, तो मैं आपको बता दूं इसमें जो है टोटल वैकेंसीज़ है 2860 वैकेंसीज़। तो कैटेगरी वाइज जो है इसमें वैकेंसीज़ आई है। इसमें हम वीडियो में हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। नीचे मैं आपको बता दूंगा कि आ, कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज़ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिटर में जो है टोटल 20 वैकेंसीज़ है, अनरिजर्व में 10 वैकेंसीज़ है, एससी में 3 है, एसटी में 1 है, ओबीसी में 5 है। और इसी तरह अगर हम नीचे बात करें वेल्डर में, तो इसमें जो है 83 वैकेंसीज़ है। इसी के साथ साथ अगर हम नीचे बात करें एमएलटी रेडियोलॉजी वालों के लिए भी ये पोस्टें हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद टर्नर में है, मैकेनिस्ट में है, वेल्डर में टोटल पोस्ट 15 है, इलेक्ट्रॉनिक्स में है 10 और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में जो है 13 पोस्ट्स है। अगर हम बात करें नीचे और भी वैकेंसीज़ दी गई है, प्लम्बर में भी जो है इसमें 20 वैकेंसीज़ है, पेंटर में जो है इसमें 10 वैकेंसीज़ है, तो टोटल जो है ये 2860 वैकेंसीज़ है। अब अगर हम इसमें एलिजिबिलिटी की बात करें, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें, तो मैं आपको बता दूं फिटर में जो है आपका टेंथ रहेगा या टेन प्लस टू रहेगा। और इसी तरह जो है वेल्डर में भी आपका जो है टेन या टेन प्लस टू रहेगा। मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन में जो है आपका टेन प्लस टू रहेगा, उसके साथ जो है आपकी मतलब फिफ्टी परसेंट जो है परसेंटेज होनी चाहिए मिनिमम, तो फिर ही जो है आप इसके लिए एलिजिबल है, आप अप्लाई कर सकते हो। तो फिर अगर हम बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, तो मैं आपको बता दूं इसमें जो है आपका हंड्रेड रुपीज़ पर कैंडिडेट रहेगा। ये आपको ऑनलाइन ही जो है डिपॉजिट करनी है। अगर हम अब अगर हम बात करें कि आपको अप्लाई कैसे करना है, तो मैं आपको बता दूं इसके लिए जो है आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करनी है, W W dot apprentice dot I P dot India dot government पे जाना है। तो वहाँ वहाँ से जो है आपने इसके रजिस्ट्रेशन कर लेनी है और वहीं से जो है आपने इसका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर नीचे कुछ वैकेंसीज भी, कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दी गई है, सॉरी, तो वो जी वो भी जो है आपको रीड आउट करके जाना है, फिर ही जो है आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है।
तो आज के लिए हमारे इस वीडियो में था इतना ही। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।